ओम प्रिय विद्यार्थियों, सुप्रभात। बच्चों, आप जानते हैं कि हमारा एफ ए वन सिलेबस समाप्त हो चुका है, उसकी एफ ए वन की परीक्षाएं भी हमारी हो चुकी हैं। तो अब हम आगे एफ ए टू का सिलेबस प्रारंभ करेंगे। तो आज हम जिस पाठ को पढ़ने जा रहे हैं वो पाठ नंबर छः है। इसका शीर्षक है अच्छा बालक। अब इस पाठ को पढ़ेंगे और समझेंगे कि अच्छा बालक इसका शीर्षक क्यों रखा गया और वो अच्छा बालक कौन था, उसमें अच्छाई के कौन कौन से गुण थे, क्या वो गुण हमारे अंदर हैं या नहीं हैं, क्या हमें उन गुणों को अपने अंदर धारण करना चाहिए अथवा नहीं। तो आइए इस पाठ के माध्यम से हम समझते हैं और जानते हैं। विश्वबंधु अच्छा बालक है। बालक का नाम है विश्वबंधु। वो एक बहुत अच्छा बालक है। सभी उससे प्यार करते हैं, सब लोग जो उसको बहुत स्नेह करते हैं, प्यार करते हैं। विद्यालय में और मोहल्ले में उसकी प्रशंसा होती है। घर में, विद्यालय में और मोहल्ले में हर जगह सब लोग उसकी प्रेज करते हैं, उसकी प्रशंसा करते हैं। घर पर आने वाले मेहमान भी उस उसे अच्छा बताते हैं और उनके घर में जो भी मेहमान आते हैं वो सब उसको अच्छा और समझदार बताते हैं। उसे अपने यहाँ आने के लिए आमंत्रित करते हैं और जो लोग भी उसके घर आते हैं वो सब लोग उनको अपने घर आने के लिए आमंत्रित करते हैं। आमंत्रित करना होता मतलब अपने घर बुलाते हैं। किसको? विश्वबंधु को। <clears throat> विश्वबंधु सदा सवेरे उठता है। विश्वबंधु क्या करता है? सुबह जल्दी उठ जाता है। रात सुख से बीती इसके लिए परमात्मा का धन्यवाद करता है और उठ करके सबसे पहले भगवान का धन्यवाद करता है कि हे प्रभु, आपकी कृपा से मेरी रात जो है वो सुख से चैन से बीत गई। दिन शुभ कर्मों में और सुख से बीते इसके लिए वह परमात्मा से प्रार्थना करता है। रात सुख से बीती इसका धन्यवाद धन्यवाद करता है और आने वाला दिन जो होगा वो शुभ और अच्छे कर्मों में बीते इसके लिए वो परमात्मा से प्रार्थना भी करता है। चारपाई से उठकर वह माता पिता तथा बड़ों को नमस्ते करता है। जब बिस्तर से उठता है तो सबसे पहले अपने माता पिता को और अपने से बड़ों को सभी को नमस्ते करता है। शौच और दातुन से निपट कर कुछ दूर भ्रमण करता है और शौच इत्यादि करके, दातुन ब्रश इत्यादि करके कुछ समय के लिए वो कुछ दूर घूमने के लिए चल जाता है। फिर लौट कर व्यायाम, स्नान और संध्या करता है। जब वापस आता है तो सबसे पहले व्यायाम करता है, फिर स्नान करता है, उसके बाद संध्या वंदन इत्यादि करता है, भगवान का नाम जपता है। हल्का कलेवा करके विद्यालय में सुनाए जाने वाले पाठ को दोहराता है। फिर हल्का कलेवा मतलब हल्का सा अल्पाहार को लेकर के उसको खा करके जो स्कूल में पाठ सुनाए जाने वाले होते हैं उनको वो दोहराता है। विद्यालय जाकर वह वहाँ अपने अध्यापकों को आदरपूर्वक नमस्ते कहता है और विद्यालय में जाकर के अपने टीचर्स को, अपने गुरुजनों को आदर के साथ, सम्मान के साथ नमस्कार करता है।
विश्वबंधु पढ़ने में मन लगाता है, पढ़ने में काफ़ी मन लगाता है, काफ़ी मेहनत करता है, शरारत नहीं करता है और वो शरारती नहीं है, बिल्कुल अच्छा बच्चा है। अपने साथियों के साथ प्यार का व्यवहार करता है और अपने सगे जो साथी क्लासमेट्स होते हैं उनके साथ बड़े प्रेम के साथ व्यवहार करता है। पुस्तकों और कपड़ों को सफाई से रखता है, अपने कपड़ों का भी ध्यान रखता है सफाई के लिए और पुस्तकों को भी ज़रा भी ख़राब नहीं करता पेन पेंसिल से। लिखते समय सुंदर और साफ लिखता है और लिखाई उसकी इतनी सुंदर है कि बहुत ही सुंदर बना करके लिखता है। अध्यापक द्वारा प्रश्न किए जाने पर सीधा खड़ा होकर नम्रता से उत्तर देता है और जब उसके टीचर्स उससे प्रश्न करते हैं तो वो खड़ा होकर के बड़े श्रद्धा के साथ, बड़ी नम्रता के साथ उत्तर देता है। यदि पढ़ाई की कोई बात अच्छी तरह समझ नहीं आती तो उसे पूछने में झिझक नहीं दिखाता। यदि पढ़ाई से संबंधित जब टीचर समझाते हैं, पढ़ाते हैं तो उसको उसमें से यदि किसी बात में संदेह हो जो उसको अच्छी तरह समझ ना आए तो उसको पूछने में वो टीचर से झिझकता नहीं है, बड़े सरल स्वभाव से वो टीचर से पूछ लेता है। वह अपने साथियों की भी पढ़ाई में सहायता करता है और अपने साथियों की भी वो पढ़ाई में हेल्प करता है, सहायता करता है। पढ़ाई समाप्त होने पर वह विद्यालय से सीधा घर आता है और जैसे उसकी क्लासें ख़त्म हो जाती विद्यालय में तो तुरंत वहाँ से वो घर वापस आ जाता है। घर आकर माता पिता को नमस्ते करता है, भोजन करके कुछ आराम करता है, फिर घर का कुछ काम करके खेलने चला जाता है। घर आता है, माता पिता को नमस्ते करता है, भोजन करता है, कुछ देर आराम करता है और फिर खेलने के लिए चला जाता है। <clears throat> वहाँ घंटा भर खूब खेलता है। घर आकर गर्मियों के दिनों में फिर से स्नान करता है। वहाँ घंटा तक काफ़ी समय तक काफ़ी देर खेलता है, फिर गर्मियों के दिन हो तो घर में आकर के फिर स्नान करना करता, नहाता है और पढ़ने बैठ जाता है। रात के भोजन के बाद भी वह टहलना नहीं भूलता और रात्रि का भोजन करने के बाद भी वह थोड़ी देर टहलता है, घूमता फिरता है। वह शाकाहारी भोजन करता है, वह भोजन का बिल्कुल शुद्ध और शाकाहारी करता है। फल तथा दूध उसे अधिक पसंद है। सबसे ज़्यादा पसंद उसे क्या है? फ्रूट्स और दूध। कभी कभी भुने हुए चने, गुड़ तथा गन्ने का भी आनंद लेता है और कभी कभी वो भुने हुए चने और गुड़ और गन्ने को भी ले लेता है। चने चबाना और गन्ना चूसना वह दांतों का व्यायाम मानता है। चनों को चबाना और गन्ने को चूसना वह अपने दांतों का व्यायाम मानता है। घर पर आए मेहमान की वह पूरी आव भगत करता है और उसके घर जो भी जितने मेहमान आते हैं उन सब की वह पूरी आव भगत मतलब फुल रिस्पेक्ट करता है, सेवा करता है, इज्जत करता है। उनसे मधुरता, आत्मीयता और आदर का व्यवहार करता है। उन मेहमानों से वह अपनेपन का मिठाई, मिठास से युक्त मधुरता मतलब बिल्कुल मिठास के साथ आत्मीयता और अपनेपन का तथा आदर का, रिस्पेक्ट का व्यवहार करता है। उसकी इच्छा रहती है कि दिन में कोई ना कोई अच्छा काम वह अवश्य करे। उसकी प्रत्येक रोज हर दिन कोई ना कोई इच्छा होती है कि वो आज एक ना एक दिन वो हर रोज कोई ना कोई एक आध अच्छा काम जरूर करे।
किस दिन कौन सा अच्छा कार्य किया है उसे वह अपनी डायरी में भी लिखता है। जिस दिन वो, किस दिन वो कौन सा अच्छा काम कर रहा है अथवा किया है उसने, उसको वो अपनी डायरी में हर रोज़ नोट करता भी है। रात को सोने से पहले वह कुछ पढ़ता है, दूरदर्शन के अच्छे कार्यक्रम का भी लाभ उठाता है और रात को सोने समय कुछ, सोने से पहले कुछ देर के लिए स्टडी भी करता है और दूरदर्शन के अच्छे कार्यक्रम का भी लाभ उठाता है। और दूरदर्शन पर नेशनल चैनल और इत्यादि टीवी पर जो भी अच्छे अच्छे कार्यक्रम आते हैं उनका भी वो बड़ी सरलता से लाभ उठाता है, उनको भी देखना नहीं भूलता है वो। किंतु उसमें आने वाली फिल्म वह नहीं देखता जिसके पीछे, जिसके अच्छे होने के संबंध में उसके अध्यापक या माता पिता बता देते हैं। सॉरी, किंतु उसमें आने वाली फिल्म वह वही देखता है जिसके अच्छे होने के संबंध में अध्यापक या माता पिता उसको बता देते हैं। बच्चों को क्षमा प्रार्थी हूँ। तो मतलब वो वही केवल एक वही फिल्म देखता है जिसके बारे में उसके टीचर ने अथवा माता पिता ने बता दिया होता है कि बच्चों वो बहुत अच्छी है। कभी कभी हमारे पेरेंट्स, हमारे टीचर हमें गाइड कर देते हैं कि वो पिक्चर देख लेना, उसमें बहुत नॉलेज है, तो इसी प्रकार की वो भी देखता है, अन्यथा वो ऐसी नहीं देखता है। वह रात को बहुत अधिक नहीं जागता क्योंकि उसने स्कूल के पट पर लिखा हुआ वचन न जाने कितनी बार पढ़ा है। रात को वह अधिक समय तक जागता नहीं रहता है क्योंकि एक उसके स्कूल में एक पट अर्थात एक बोर्ड पर लिखा हुआ वचन था। क्या वचन था कि जल्दी सोना और जल्दी जागना मनुष्य को स्वस्थ, संपन्न और बुद्धिमान बनाता है। कि रात को जल्दी सो जाना और सुबह जल्दी उठ जाना मनुष्य को स्वस्थ, संपन्न, स्वस्थ मतलब शारीरिक स्वस्थता, संपन्न मतलब धन धान्य ऐश्वर्य से संपन्न और बुद्धिमान बनाता है। सुबह जल्दी उठना मनुष्य को बुद्धिमान बनाता है। सोते समय वह फिर माता पिता को नमस्ते करता है और परमात्मा से प्रार्थना करता है। और सोते समय वो फिर से क्या करता है, अपने माता पिता को, अपने पेरेंट्स को नमस्कार करता है और परमात्मा से प्रार्थना करता है किसके लिए कि आज फिर रात अच्छी बीत जाए। ये था हमारा पाठ नंबर छः, अच्छा बालक। इस पाठ को, वीडियो को आप सुनेंगे, पाठ को समझेंगे और समझने का प्रयत्न भी करेंगे और कल हम इसका अभ्यास कार्य करेंगे। इन शब्दों के साथ इति ओम शम।